कैसे हो विद्यार्थी मित्रों? मैं kinjal patel फ्रॉम Ashwamegh विद्यालय। विद्यार्थी मित्रों, गए वीडियो में हमने कक्षा सात के हिंदी विषय में कथनी और कथनी, करनी, कथनी और करनी निबंध पाठ में हमने कुछ उदाहरण देखे थे, बराबर है, जिसमें हमने देखा था कि एक सज्जन पार्क में पौधे लगाता है और उसमें वहां पर क्या लगाता है, तख्ती लगाता है कि फूल तोड़ना मना है, और वहां से वह खुद ही सवेरे फूल तोड़कर ले आता था। दूसरा हमने देखा था कि बस में कंडक्टर एक यात्री को धूम्रपान करने नहीं देता है और फिर खुद ही ड्राइवर के साथ बैठकर धूम्रपान करता है। एक दुकान वाला एक ग्राहक को अपने दुकान के सामने स्कूटर पार्क करने नहीं देता है, फिर उन्हीं का बेटा आकर दुकान के सामने स्कूटर पार्क करके दुकान के अंदर चला जाता है। बराबर है, यहाँ तक हमने देखा था। अब हम आगे देखेंगे। एक एक दिन एक सज्जन के घर उनके मित्र मिलने आए। दोनों मित्र बातचीत में मग्न थे कि किसी ने दरवाजा खटकाया, खटखटाया। एक दिन क्या होता है कि एक सज्जन के घर, एक व्यक्ति के घर उनके मित्र मिलने आए थे। दोनों मित्र आपस में बातचीत कर रहे थे और वो बातचीत में मग्न थे कि किसी ने दरवाजा खटखटाया, किसी ने दरवाजा खटखटाया। जब ये दोनों बातचीत में मग्न थे तब उन्होंने खिड़की से झांक कर देखा, बाहर मकान मालिक खड़ा था, जो पिछले चार माह का किराया मांगने बार बार आ रहा था। तो सज्जन ने क्या किया, दरवाजा न खोलकर खिड़की से देखा कि कौन आया है, झांक कर देखा कि कौन आया है, तो उन्हें बाहर मकान मालिक खड़ा हुआ दिखाई दिया, जो पिछले चार महीने का किराया मांगने के लिए बार बार आ रहा था। मकान मालिक बाहर खड़ा था दरवाजे के बाहर, जो चार महीने का किराया मांगने आया था। उन्होंने अपने बच्चे को समझाकर बाहर भेजा। उस सज्जन इंसान ने क्या किया, अपने बच्चे को समझा कर बाहर भेजा कि आ, मकान मालिक से इस तरह की बात करो। जब बच्चा बाहर गया तो मकान मालिक ने उससे कहा, तुम्हारे पिताजी से कहो कि मैं मकान का किराया लेने आया हूँ। बच्चा बाहर जाता है तो मकान मालिक उस बच्चे से पूछते हैं कि तुम्हारी, तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं? मैं मकान का किराया लेने के लिए आया हूँ। बच्चे ने तपाक से जवाब दिया, पिताजी ने कहा है कि वे घर पर नहीं है। बच्चा तपाक से यानी कि जोश के साथ जल्दी से कहता है कि मेरे पिताजी ने कहा है कि वो घर पर नहीं है। बच्चे को क्या बोलने के लिए कहा होगा कि आ, मेरे पापा घर पर नहीं है, ऐसा बोलने के लिए कहा होगा। लेकिन बच्चे तो क्या होते हैं, निर्दोष होते हैं। बच्चे ने क्या कहा कि मेरे पिता ने, मेरे पिताजी ने कहा है कि वो घर पर नहीं है। बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक हंसने लगा। बच्चे की बात सुनकर मकान मालिक जो है वो हंसने लगता है। उसे पता चल गया कि ये उसका जो पिता है वो किराया देना चाहता नहीं है, इसके लिए बच्चे को, बच्चे के पास उसने झूठ बुलवाया है। घर में बैठे मित्र के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई। घर में जो उस सज्जन आदमी का मित्र बैठा था उसके मुंह, चेहरे पर भी मुस्कान आ जाती है, जिसे देखकर वे सज्जन पानी पानी हो गए। और यह देखकर कि उसका दोस्त भी उस पर हंस रहा है और वह मकान मालिक पर, मकान मालिक भी उस पर हंस रहा है, ये देखकर वह सज्जन आदमी पानी पानी हो जाता है। पानी पानी हो जाना यानी कि बहुत लज्जित होना, उसे बहुत ही शर्म आती है। एक सज्जन ने अपने पोते को यह सिखाया था कि हमें कभी किसी काम को गलत ढंग से नहीं करना चाहिए। अभी यहाँ पर दूसरा उदाहरण है कि एक सज्जन आदमी है, उन्होंने अपने पोते को सिखाया था कि कभी किसी काम को हमें गलत ढंग से नहीं करना चाहिए, हमें सही ढंग से काम करना चाहिए, कभी भी गलत रास्ता नहीं अपनाना चाहिए। सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए। उन्होंने अपने पोते को क्या सिखाया था कि सदा अपनी बारी की प्रतीक्षा यानी कि इंतजार करना चाहिए, हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, हमारी बारी की राह देखनी चाहिए।
एक दिन की बात है, वे जल बिजली के बिल जमा कराने गई। साथ में उनका आठ वर्षीय पोता भी था। एक बार क्या होता है कि वो जल बिजली के बिल जमा करने के लिए जाते हैं और उनके साथ वह अपने पोते को भी ले जाते हैं। उनका पोता आठ वर्ष का है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चित्र में कि जल बिजली विभाग में बिल जमा करने के लिए लोग लाइन में खड़े हुए हैं। आगे है, बिल जमा कराने वालों की लंबी कतार देखकर वे कोई उपाय सोचने लगी। और वहाँ जाकर दादाजी ने देखा कि बिल जमा कराने के लिए लंबी कतार कतार यानी कि लाइन, पंक्ति है। यह देखकर वो सोचने लगे कि कोई उपाय करना चाहिए जिससे इस लाइन में खड़ा न रह, न रहना पड़े। उन्होंने खड़े हुए लोगों को ध्यान से देखा और वो क्या करते हैं तो जो लाइन में लोग खड़े थे उन्हें ध्यान से देखने लगते हैं। आगे ही एक परिचित व्यक्ति खड़ा दिखाई दिया। उन्हें आगे ही एक परिचित व्यक्ति, उनके जान पहचान का व्यक्ति खड़ा हुआ दिखाई दिया। वे तुरंत उसके पास गए और बोले, बेटा ये बिल तुम घर पर ही भूल आए, लो इसको भी जमा करा दो। और वे तुरंत उस व्यक्ति के पास चले जाते हैं और उस व्यक्ति से बोलते हैं कि बेटा तुम घर पर ही ये बिल जो है वो घर पर ही भूल आए थे, लो इसे भी तुम जमा कर दो। यानी कि वो बुजुर्ग आदमी ने क्या किया तो अपना बिल उस आदमी को थमा दिया जमा जमा कराने के लिए। वह वह व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही बिल व राशि उसके हाथ में थमा दी और एक तरफ जाकर खड़े हो गए। वह व्यक्ति कुछ बोले, वह परिचित व्यक्ति कुछ बोले उससे पहले ही उसके हाथ में वो बुजुर्ग आदमी क्या करते हैं तो बिल और राशि, राशि यानी कि रकम, पैसे उसके हाथ में थमा देते हैं और फिर एक तरफ जाकर खड़े हो जाते हैं, साइड में खड़े हो जाते हैं। पोता बार बार कहने लगा, दादाजी लाइन में लगिए ना। उसकी बात सुनकर लोग हंसने लगे और यह देखकर उसका जो पोता है, पोता यानी कि पुत्र का पुत्र, वो बार बार उन्हें कहने लगता है कि दादाजी लाइन में लगिए ना, लाइन में खड़े रहिए ना।
और इसकी पोते की यह बात सुनकर वहाँ जो लोग थे वो हंसने लगते हैं, क्योंकि उन्हें सबको पता चल गया कि उस आदमी ने उस परिचित आदमी को बिल थमा दिया है। बराबर है। अब आगे आगे है। कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्श की बातें तो करते हैं पर उन्हें अपनाते नहीं। कई लोग ऐसे होते हैं जो आदर्श की बड़ी बड़ी बातें करते पर उन्हें अपनाते नहीं है। यहाँ पर दादाजी ने अपने पोते को सिखाया था कि हमें अपनी बारी की प्रतीक्षा करनी चाहिए, लेकिन जब उनकी खुद की बारी आई तो उन्होंने क्या किया, अपना बिल और पैसे जो थे वो अन्य व्यक्ति को सौंप दिए और वो साइड में आराम से खड़े हो जाते हैं। इस प्रकार का आचरण अच्छा नहीं होता और इस प्रकार का जो आचरण होता है वो अच्छा नहीं होता है। आचरण यानी कि व्यवहार। ऐसा आचरण करने वाले को कभी सम्मान नहीं मिलता और जो ऐसा आचरण करता है उन्हें कभी भी सम्मान नहीं मिलता है। वे हंसी के पात्र बनते हैं और उनपे जग हसाई होती है, वो हंसी के पात्र बनते हैं। जो आचरण अच्छा आचरण नहीं करते हैं उसकी। इसीलिए हमें कथनी और करनी में सदैव समानता रखनी चाहिए और इसी वजह से हमें सदैव, सदैव यानी कि हमेशा कथनी और करनी में समानता रखनी चाहिए। जो हम बोलते हैं वही हमें करना चाहिए। हो कथनी करनी एक समान, जग में मिलता तब सम्मान, तब सम्मान। हो कथनी करनी एक समान, अगर कथनी और करनी में हमारी हमारी कथनी और करनी में समानता होगी तो हमें जग में हमें सम्मान मिलेगा, तो ही हमें जग में सम्मान मिलेगा, वरना तो हमारी जग हसाई ही होगी। बराबर है। तो यहाँ पर हमारा पाठ खत्म होता है। अब हम आगे उसके आधार पर, पाठ के आधार पर शब्दार्थ और अभ्यास के जो प्रश्न दिए गए हैं वो करेंगे। शब्दार्थ सवारा यानी कि सवारा यानी कि सजाया, अंतर यानी कि भेद या फर्क, पार्क यानी कि बाग या बगीचा, कतार यानी कि पंक्ति, वर्जित यानी कि निषेध या मनाही, कंडक्टर यानी कि परिचालक, शीघ्र यानी कि जल्दी, तपाक्ष यानी कि जोश के साथ जल्दी से, पोता यानी कि पुत्र का पुत्र, प्रतीक्षाखंड प्रतीक्षा यानी कि इंतजार, राशि यानी कि रकम, आचरण यानी कि व्यवहार और सदैव यानी कि सदा के लिए।
मुहावरे, गुणों की खान, गुणों की खान यानी कि बहुत बहुत गुणी। पानी पानी हो जाना, दूसरा है पानी पानी हो जाना यानी कि बहुत लज्जित होना। बराबर है। अभी अभ्यास, पहला प्रश्न है सोचकर बताइए। प्रश्न नंबर एक है सोचकर बताइए। तो यहाँ पर जो प्रश्न दिए गए हैं ये वो हम समझेंगे, बराबर है। और फिर हम पीडीएफ फाइल के द्वारा ये जो प्रश्न है वो हम नोटबुक के अंदर लिखेंगे, बराबर। पहला प्रश्न है, ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से किस प्रकार श्रेष्ठ बनाया है? ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से किस प्रकार श्रेष्ठ बनाया है? तो इसका आंसर है, ईश्वर ने मनुष्य को सोचने, विचारने और कल्पना करने के लिए मस्तिष्क दिया है। उसने मनुष्य को अच्छे बुरे का निर्णय करने के लिए विवेक बुद्धि दी है। वाणी का वरदान भी केवल मनुष्य को ही मिला है। मनुष्य जैसा सुंदर शरीर किसी दूसरे प्राणी का नहीं है। इस प्रकार ईश्वर ने मनुष्य को अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ बनाया है। दूसरा प्रश्न है, धूम्रपान वर्जित है, कहाँ कहाँ और क्यों लिखा होता है? धूम्रपान वर्जित है, ये वाक्य कहाँ कहाँ लिखा होता है और क्यों लिखा होता है? तो धूम्रपान वर्जित है ऐसा हमें यह वाक्य हमें बसों और रेलगाड़ियों जैसे सार्वजनिक सार्वजनिक वाहनों में लिखा होता है। अस्पतालों, सिनेमा गृहों और दवाखानों में भी धूम्रपान न करने की चेतावनी दी जाती है। बाग बगीचे, पुस्तकालय, प्रतीक्षालय, धर्मशाला और सार्वजनिक शौचालय आदि स्थानों पर भी ऐसी पट्टियां लगी होती है। और उसे क्यों लिखा होता है? तो धूम्रपान से वायु प्रदूषित होती है। प्रदूषित वायु में सांस लेने से छाती और फेफड़े की कई बीमारियां होती हैं। इसीलिए सार्वजनिक स्थानों पर धूम्रपान की मनाही की जाती है। धूम्रपान करने से हमारे स्वास्थ्य को हानि पहुंचती है। हमारे छाती और फेफड़ों की हमें कई प्रकार की बीमारियां होती है, इसीलिए धूम्रपान करना नहीं चाहिए। बराबर है। आगे है तीसरा प्रश्न, फूल सबको अच्छे क्यों लगते? फूल सबको क्यों अच्छे लगते हैं? तो आंसर है, फूल रंग बिरंगे होते हैं, उनमें से मन भावनी सुगंध निकलती है। फूल प्राकृतिक गहनों का काम करते हैं। फूलों के तोरणों से स्थान और फूलों की मालाओं की मालाओं से मूर्ति की शोभा बढ़ जाती है। फूलहार का उपयोग विशिष्ट व्यक्ति या सम्मान करने में होता है। अपने इन गुणों और उपयोग के कारण फूल सबको अच्छे लगते हैं। चौथा प्रश्न है, लोग कहाँ कहाँ कतार में खड़े रहते हैं? हम लोगों को कतार में खड़ा हुआ देखते हैं तो वो कहाँ कहाँ देखते हैं? तो वो हमें यहाँ पर करना है। तो कहाँ पर कहाँ पर कतार में खड़े होते हैं? तो लोग ट्रेन, सर्कस, प्रदर्शनी और सिनेमा के टिकट के लिए कतार में खड़े रहते हैं। राशन की दुकानों से राशन लेने के लिए भी लोगों को कतार में खड़ा रहना पड़ता है। लाइट या टेलीफोन के बिल भरने के लिए भी लोग कतार में खड़े रहते हैं। बस में चढ़ने के लिए भी यात्री कतार में खड़े रहते हैं। शहरों में, मॉल में की गई खरीदी का बिल चुकाने के लिए कतार लगती है। बैंक में लोग कतार में खड़े होकर पैसे जमा कराते या निकालते हैं। इस प्रकार लोग आवश्यकता आवश्यकता के अनुसार अलग अलग स्थानों पर कतार में खड़े रहते हैं। आगे है अभी प्रश्न नंबर दो का अ, विराम चिन्ह और उनके नाम की जोड़ बनाइए। बराबर है? तो हमने विराम व्याकरण के टॉपिक के अंदर हमने विराम चिन्हों का अभ्यास किया था। तो यहाँ पर जो विराम चिन्ह दिए गए हैं, उनको उनके नाम के साथ कौन सा चिन्ह, कौन से आ, आ, कौन सा चिन्ह किस का चिन्ह है उसके साथ उसकी जोड़ी मिलानी है, बराबर। चिन्ह दिया गया है और इस साइड उसका नाम दिया गया है, तो वो हमें दिखाना लिखना है। पहला है, ये किसका है? हाँ, किसका है? प्रश्न सूचक चिन्ह है। ये क्या दर्शाता है? प्रश्न दर्शाता है। ये प्रश्न सूचक चिन्ह है, बराबर। तो इसका क्रम ही हमें यहाँ पर लिखना है चार। फिर दूसरा है, ये क्या है? हाँ, क्या है? पूर्ण विराम है, बराबर है। ये पूर्ण विराम का चिन्ह है, तो हमें वो यहाँ पर करना है। फिर ये है, ये किसका चिन्ह है? ये उद्गार चिन्ह या विस्मय चिन्ह है, बराबर। ये किसका चिन्ह है? उद्गार चिन्ह या विस्मय चिन्ह है। फिर चौथा है ये, ये क्या है? अल्प विराम का चिन्ह है। ये किसका चिन्ह है? अल्प विराम का चिन्ह है। तो हमें इसका क्रम यहाँ पर छह लिखना है।
फिर पांचवा है, ये कौन सा चिन्ह है? ये अवतरण चिन्ह है, बराबर। जब हम कोई खास बात या व्यक्ति या वाक्य लिखते हैं, व्यक्ति का नाम या वाक्य लिखते हैं, तो हम अवतरण चिन्ह के अंदर लिखते हैं। तो इसके क्या कहते हैं? अवतरण चिन्ह, बराबर है। फिर छठा है, ये डैश जैसा है, तो ये क्या है? ये योजक चिन्ह है। क्या है? योजक चिन्ह, बराबर। ये व्याकरण के टॉपिक के अंदर किया ही है, बराबर है। अब हम आगे देखेंगे। ब, वाक्यों को पढ़कर उचित विराम चिन्ह का प्रयोग कीजिए। हमें वाक्य को पढ़ना है और उचित विराम चिन्ह का प्रयोग करना है। यहाँ पर पहला है फूल तोड़ना मना है, तो यहाँ पर क्या आएगा? कौन सा चिन्ह आएगा? यहाँ आएगा पूर्ण विराम, बराबर है। पूर्ण विराम का चिन्ह आएगा। दूसरा है वाह कितना सुंदर दृश्य है, तो यहाँ पर कहाँ क्या आएगा? यहाँ आएगा उद्गार चिन्ह या विस्मय चिन्ह, बराबर है। तो कहाँ आएगा? तो एक यहाँ आएगा, वाह कितना सुंदर दृश्य है, बराबर, दोनों के यहाँ पर आएगा। तीसरा है बसों में लिखा होता है धूम्रपान वर्जित है, तो यहाँ पर कौन सा चिन्ह आएगा? यहाँ आएगा, यहाँ पर अल्प विराम आएगा और यहाँ पर आएगा अवतरण चिन्ह, बराबर है। फिर है चौथा, धारा रात दिन पड़ती रहती है, धारा रात दिन पड़ती रहती, तो यहाँ क्या आएगा? यहाँ योजक चिन्ह आएगा। कहाँ आएगा योजक चिन्ह? तो रात दिन शब्द के बीच में क्या आएगा? योजक चिन्ह आएगा, बराबर है। फिर पांचवा है पौधे बारिश में ही क्यों लगाए जाते हैं? यहाँ पर क्या आएगा? क्यों यहाँ आया, यानी कि प्रश्न पूछा गया है। तो यहाँ पर क्या आएगा? पौधे बारिश में ही क्यों लगाए जाते हैं, प्रश्नार्थ चिन्ह, बराबर है। तो हमने ये किया। अभी प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित वाक्यों में से जातिवाचक संज्ञा के आसपास गोल का चिन्ह कीजिए। यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा के आसपास हमें गोल करना है। हमने संज्ञा का अभ्यास किया है, बराबर, व्याकरण के टॉपिक के अंदर। तो इसमें पहले है, पहला है मनुष्य अन्य प्राणियों से श्रेष्ठ है। यहाँ पर क्या आएगा? कौन सी जातिवाचक संज्ञा है?
कौन सी है? मनुष्य। बराबर? मनुष्य ये जातिवाचक संज्ञा है। क्यों? क्योंकि इसमें सारी मनुष्य जाति का बोध होता है। बराबर है? दूसरा है, शिल्पा ने चार पौधे लगाए। तो यहाँ पर क्या आएगा? कहाँ पर आए? आएगा? तो आएगा पौधे। बराबर? पौधे यानी कि इसमें सभी पौधों का समावेश हो जाता है, छोटे, बड़े हाँ पतले, मोटे, सारे पौधों का इसमें समावेश हो जाता है। इसीलिए पौधे जो है वो जातिवाचक संज्ञा है। तीसरा है, शहर के लोग सुबह शाम टहलने जाते हैं। तो यहाँ क्या आएगा जातिवाचक संज्ञा? शहर, बराबर? शहर के लोग, यानी कि शहर यानी कि जितने भी शहर है उन सारे शहरों का यहाँ पर समावेश हो जाता। जितने भी सारे शहर है उनमें रहने वाले लोग सुबह शाम क्या करते हैं? टहलने जाते हैं। चौथा है, फूल सबको अच्छे लगते हैं। तो यहाँ कौन सी जातिवाचक संज्ञा आएगी? हाँ, कौन सा आएगा? फूल। बराबर है। तो ये फूल जो है इसमें सभी फूल आ जाते हैं, सभी फूलों का इसमें समावेश हो जाता है। बराबर है। तो विद्यार्थी मित्रों, आज हम यहाँ तक करेंगे। ये जो है प्रश्न नंबर तीन, बराबर, अभ्यास का जो पहला प्रश्न है, बराबर, ये आपको अभी नोटबुक के अंदर करना नहीं है, वो मैं आपको पीडीएफ फाइल के द्वारा भेजूंगी, तब आपको वो लिखना है। अभी सिर्फ आपको प्रश्न नंबर दो और प्रश्न नंबर तीन आपको पाठ्य पुस्तक के अंदर ही सिर्फ करना है। बराबर है। तो आज हम यहाँ तक करेंगे। आगे के जो प्रश्न है वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम करेंगे। Thank you.